Hey guys welcome back to the new video. दोस्तों 15000 के प्राइस पॉइंट पर इस वीडियो के अंदर मैंने top four best flagship camera smartphone select किए हैं, जो कि काफ़ी अच्छे हैं। एंड इन स्मार्टफोनों के अंदर आपको कैमरे के साथ साथ अदर फीचर्स में भी कोई कंप्रोमाइज़ करना नहीं पड़ेगा। स्टेप बाय स्टेप चारों स्मार्टफोनों के फीचर्स विद प्राइस मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो अगर आप लोगों का बजट पंद्रह हज़ार है और आप पंद्रह हज़ार के प्राइस पॉइंट पर एक best flagship camera smartphone buy करने का सोच रहे हैं तो दोस्तों इस वीडियो को विदाउट स्किप किए देखना। चारों स्मार्टफोनों में से डेफिनेटली आप एक ना एक स्मार्टफोन को पसंद कर लोगे, because चारों ही स्मार्टफोन काफ़ी अच्छे हैं एंड दोस्तों कैमरे के साथ अदर फीचर्स भी अच्छे दिए गए हैं। चलिए विदाउट टाइम वेस्ट की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल पर आप नए आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेना। इस लिस्ट का फर्स्ट स्मार्टफोन रहता है टेक्नो कैमॉन 20। पंद्रह हज़ार के बजट में टेक्नो ने इस स्मार्टफोन के अंदर टॉप नॉच लेवल के एडवांस फीचर ऑफर किए हैं। लाइक यहाँ पर आपको एमोलेड 6.67 इंच का डिस्प्ले पैनल देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। एंड एओडी फंक्शन भी दिया गया है डिस्प्ले में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। 85.7% का स्क्रीन टू बॉडी रेशो है, तो साइड बेजल और चेन्स भी काफ़ी ज़्यादा पतली हैं। ओके, एंड यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से हीलियो जी एटी फाइव प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि out of the box Android 13 पर आता है। एच आई ओ एस 13 पर ये स्मार्टफोन रन करता है। Eight G B RAM two fifty six G B का बेस वेरिएंट है। रियर पार्ट में ड्यूअल कैमरा सेटअप है, सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है और दोस्तों दो मेगा पिक्सल का लाइक आपको डेप्थ लेंस देखने को मिलता है। फ्रंट में आपको थर्टी टू मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। स्टीरियो स्पीकर्स हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है, आप ईयरफोन यूज़ कर सकते हैं। ओ टी जी सपोर्ट करता है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी के साथ तैंतीस वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी गई है। Pre dawn black, glacier glow and serenity blue, ये कुछ आपको कलर स्कीम देखने को मिलती हैं, जो कि आप अपने पसंद के हिसाब से कोई सा कलर ऑप्शन भी बाय कर सकते हो। एंड बात करें स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में, ये smartphone I P fifty three dust and splash resistance के साथ आता है, सेवन पॉइंट एट एम एम की थिकनेस है, ग्रैब कर सकते हो, फीचर लोडेड है, वैल्यू फॉर मनी है। नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं, जो कि रहता है दोस्तों रियलमी की तरफ से रियलमी इलेवन एक्स। दोस्तों फिफ्टीन थाउजेंड के प्राइस पॉइंट पर रियलमी की तरफ से ये लेटेस्ट स्मार्टफोन है, जिसकी डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी पर्सनली मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। फीचर्स मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन कर देता हूँ, बाकी वीडियो में आप लाइक ऑफिशियल वीडियो में आप इसकी लाइक डिज़ाइन देख सकते हैं। इसमें I P S L C D six point seventy two inch का पंच होल डिस्प्ले दिया गया है, one twenty hertz fast refresh rate के साथ। एंड डिस्प्ले में आपको सिक्स हंड्रेड एटी नीट्स की एच बी एम ब्राइटनेस दी गई, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। साइड बेजल और चिन भी काफ़ी ज़्यादा पतली है, because इस स्क्रीन का जो है एटी सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट का स्क्रीन टू बॉडी रेशो है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। मीडियाटेक की तरफ से Dimensity six thousand hundred plus five G processor देखने को मिलता है, जो कि सिक्स नैनोमीटर के साथ आता है। Out of the box Android thirteen है, रियलमी you आई फोर पॉइंट जीरो पर यह स्मार्टफोन रन करता है। डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है, six G B RAM one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है। रियर पार्ट में ड्यूअल कैमरा सेटअप है, सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा है, टू मेगा पिक्सल का डेप्थ लेंस, एट मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा है, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक भी है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी के साथ तैंतीस वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी गई है। मिडनाइट ब्लैक, पर्पल डाउन, ये आपको दो प्रीमियम कलर स्कीम देखने को मिलती हैं, जो कि काफ़ी अच्छी हैं। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें एल्यूमिनियम का फ्रेम दिया गया है एंड दोस्तों बैक पैनल प्लास्टिक का है, वन नाइन्टी ग्राम का वेट है, सेवन पॉइंट नाइन एम एम की थिकनेस है।
ये स्मार्टफोन लाइट वेट, कॉम्पैक्ट और स्लिम है, तो इसको डेफिनेटली आप ग्रैब कर सकते हो। बाकी बात करते हैं इस लिस्ट के थर्ड स्मार्टफोन के बारे में, जो कि रहता है दोस्तों इन्फिनिक्स की तरफ से इन्फिनिक्स नोट 30 प्रो। यहाँ पर आपको प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से नो डाउट फीचर्स काफ़ी ज़्यादा एडवांस दिए गए हैं। पर्सनली डिजाइन भी इसको मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है, because काफ़ी यूनिक टाइप की कलर स्कीम दी गई है और कैमरा सेटअप भी काफ़ी यूनिक टाइप का है, जो कि आप ऑफिशियल वीडियो में देख पा रहे होगे ऑलरेडी। यहाँ पर डिस्प्ले में आपको एमोलेड 6.67 इंचेस का डिस्प्ले पैनल दिया गया है, जिसमें आपको 120 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट दिया गया और ये पंच होल डिस्प्ले है। यहाँ पर आपको 900 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलेगी डिस्प्ले में। Okay, Helio G ninety nine processor देखने को मिलता है मीडियाटेक की तरफ से, सिक्स नाइन सिक्स नैनोमीटर के साथ आता है। Android out of the box 13 है, XOS 13 पर ये स्मार्टफोन रन करता है। डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है, eight G B RAM two fifty six G B का बेस वेरिएंट है, लाइक एक ही वेरिएंट कंपनी की तरफ से ऑफर किया गया है। U F S two point two type की स्टोरेज है। रियर पार्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, वन जीरो एट मेगा पिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा, दो दो मेगा पिक्सल के मैक्रो डेप्थ और दोस्तों फ्रंट में थर्टी टू मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। ड्यूअल स्पीकर्स हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है, जिसमें आपको जे बी एल की ट्यून देखने को मिलेगी। ओ टी जी सपोर्ट करता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के साथ 68 वॉट की फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट दी गई है and magic black, variable gold, ये कुछ आपको कलर स्कीम देखने को मिलती है स्मार्टफोन के अंदर, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। बैक में ग्लास पैनल दिया गया है, फ्रेम प्लास्टिक का है, 203 ग्राम का वेट है, 8.2 mm की थिकनेस है। इन्फिनिक्स नोट 30 प्रो 15,000 के प्राइस पॉइंट पर एडवांस फीचर ऑफर करता है, इसको डेफिनेटली ग्रिप कर सकते हो। नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं, जो कि रहता है टेक्नो की तरफ से, अगेन टेक्नो पोवा 5 प्रो। यहाँ पर दोस्तों लाइक स्मार्टफोन के बैक पैनल पर आपको मल्टीपल एलईडी लाइट्स देखने को मिलती हैं, जो कि आपको इन्फिनिक्स GT 10 Pro में देखने को मिलती हैं, नथिंग फोन 1 में भी देखने को मिलती हैं उस टाइप की। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको I P S L C D six point seventy eight inches का डिस्प्ले पैनल दिया गया है, 580 नीट्स की पीक ब्राइटनेस है। मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 6080 प्रोसेसर दिया गया 5G, जो कि 6 नैनोमीटर के साथ आता है। Android version out of the box 13 पर है, HiOS 13 पर स्मार्टफोन रन करता है। डेडिकेटेड स्लॉट दिया गया है, eight G B RAM one twenty eight G B का बेस वेरिएंट है। रियर पार्ट में ड्यूअल कैमरा सेटअप है, मेन प्राइमरी कैमरा पचास मेगा पिक्सल का है, फ्रंट में आपको सोलह मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। स्टीरियो स्पीकर्स हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी दी गई है 68 वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। स्मार्टफोन में आपको लाइक थ्री कलर स्कीम देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से कलर ऑप्शन भी बाय कर सकते हो। बैक और फ्रेम दोनों प्लास्टिक के दिए गए हैं, 212 ग्राम का वेट है, नाइन एम एम की थिकनेस है। ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन कर दिया कि बैक पैनल पर आपको मल्टीपल एलईडी लाइट्स देखने को मिलती हैं, जो कि लाइक काफ़ी यूनिक टाइप की हैं, बट इसमें आपको एक ही कलर ऑप्शन देखने को मिलता है लाइटिंग में। ओके, तो इसको डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हो टेक्नो पोवा 5 प्रो को। बाकी दोस्तों ये चारों स्मार्टफोन 15,000 के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। इनमें से जो भी आपकी रिक्वायरमेंट या फिर प्रायोरिटी या फिर नीड को फुलफिल करता हो, आप डेफिनेटली उसको ग्रैब कर सकते हो। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस करके इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर देना। मिलते हैं आपसे अगली और एक ऐसी न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.